तो पार्ट वन में हमने देखा था साकुरा टेंडो को एक लड़की के साथ देखकर सैड हो जाती है। वो सोचती है, मेरा अच्छा दिन कब आएगा? तभी वो लड़की उसे मिलने आती है और उसे एक पार्सल देती है जो उसके घर से आया था। और यहाँ साकुरा को पता चलता है कि ये लड़की इस अपार्टमेंट की लैंडलेडी है। इसके बाद वो ड्रिंक करने साकुरा को अपने रूम इनवाइट करती है और ये लड़की वही होती है जिसे निशी थिएटर के बाहर मिला था। यहाँ साकुरा नोटिस करती है कि सारा सामान कपल पेयर में है। फिर वो लड़की उसे कहती है तो तुम ही हो जिसने अपने पाँच साल इंतज़ार करके अपने ट्रेनिंग के फ़र्स्ट दिन ही डेविल टेंडो से अपना लव कन्फेस करा था और रिजेक्ट भी हो गई थी। साकुरा कहती है तो ये न्यूज़ तुम तक भी पहुँच चुका है और उसे सॉरी कहती है। तब वो लड़की कहती है, इस अपार्टमेंट में मैक्सिमम वहाँ काम करने वाले स्टाफ रहते हैं तो पता चलना ही है। इसके बाद टेंडो उसे पूछता है, तुम मेरे अपार्टमेंट में क्या कर रही हो? अब साकुरा घबरा कर जाने लगती है। तब वो लड़की उसे रोकती है और कहती है, मैंने इसे यहाँ इनवाइट किया है। अब यहाँ साकुरा को पता चलता है कि ये दोनों भाई बहन है। ये जानकर वो काफी खुश होती है कि अब उसके पास चांस है। यहाँ टेंडो की सिस्टर बताती है कि हमारे फैमिली में सभी डॉक्टर हैं। ये सुनकर वो टेंडो के रूम की ओर देखते हुए अपना और टेंडो का रोमांटिक फ्यूचर इमेजिन करने लगती है। तब टेंडो कहता है, मेरे रूम के तरफ़ क्या देखे जा रही हो, और अगर तुम मेरे डिपार्टमेंट में काम करने का प्लान कर रही हो तो ये तुम्हारे लिए इजी नहीं होने वाला है। साकुरा कहती है, मैं प्रॉमिस करती हूँ मैं एक यूजफुल नर्स बन के रहूंगी और गिव अप तो बिल्कुल नहीं करूंगी। टेंडो कुछ नहीं कहता है और अपने रूम चला जाता है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं अब ट्रेनिंग खत्म होने के बाद साकुरा और साके कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट ज्वाइन करते हैं, जहां वार्ड इंचार्ज साकुरा से कहती है, तुम तो ये डिपार्टमेंट इसलिए ज्वाइन कर रही हो ताकि टेंडो का दिल जीत सको। वहीं साके से पूछा जाता है, तुम कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट क्यों चूज की हो? जहां वो कहती है, क्योंकि मुझे लगता है हमारे बॉडी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट हार्ट है। यह सुन सब उसे काफी इम्प्रेस होते हैं। वहीं दूसरी तरफ टेंडो अपना ब्रेकफास्ट खरीदने कैंटीन जाता है, मगर आज उसका फेवरेट कस्टर्ड बन खत्म हो गया था। वहीं इधर कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट का हेड कहता है, तुम्हें टेंडो के साथ टीम वर्क करना है और आफ्टर वर्क उसका केयर भी करना है। मैं चाहता हूँ तुम उसे कोल्ड हार्टेड टेंडो से टेंडो बनाओ। साकुरा भी कहती है, नो डाउट कि वो टैलेंटेड है, बट पता नहीं मैं उसे हैंडल कर भी पाऊंगी या नहीं, लेकिन मैं कोशिश करूंगी उस सैडिस्टिक डेविल को सुधारने का। पर हम देखते हैं इधर टेंडो उसका बातें सुन रहा था। वो कहता है, किसे सैडिस्टिक डेविल कह रही हो? फिर कहता है, मैंने सुबह से ब्रेकफास्ट नहीं किया है तो मेरा मूड वैसे भी खराब है, तो अगर तुम मेरे साथ काम करना चाहती हो तो तुम्हें मेरे रूल्स फॉलो करने होंगे। साकुरा जल्दी से रूल्स नोट करने लगती है, जहां वो कहता है, फर्स्ट, पेशेंट के साथ हमेशा सिंसियर रहना, दूसरा, उन्हें अनकंफर्टेबल फील मत कराना, तीसरा, कुछ करने से पहले सोचना, और लास्ट, मुझसे कुछ एक्सपेक्टेशन मत रखना। मेरे और तुम्हारे बीच zero point zero zero one percent भी कुछ होने का चांस नहीं है, क्योंकि मुझे तुम्हारे में कोई इंटरेस्ट नहीं है। साकुरा कहती है, अगर दुनिया में सिर्फ मैं और तुम ही रहे तो भी क्या zero point zero zero one percent chance नहीं है? जहाँ वो कहता है नहीं। अगले सीन कार्डियोलॉजी वार्ड के पेशेंट टेंडो से कहते हैं, हमने सुना है साकुरा सेन ने तुम्हें प्रपोज किया है। जहाँ साकुरा कहती है, हाँ, और मुझे रिजेक्शन भी मिल चुका है। टेंडो उसे काम पर फोकस करने कहता है, पर ऐसा कोई काम नहीं होता है जिसमें साकुरा गड़बड़ ना करे। वैसे यहाँ एक पेशेंट भी अपना स्टोरी बताता है कि मेरा एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप है जहाँ एक लड़की काम करती थी।
और एक दिन मैंने उसे बाहर लंच के लिए इनवाइट भी किया था, मगर उसी दिन मैं बेहोश हो गया और अब तक से हॉस्पिटल में ही हूँ। एक दूसरा पेशेंट कहता है, कोई बात नहीं, वो भी तुम्हारे ठीक होने का वेट कर रही होगी। साकुरा भी उसे कंफर्ट फील कराती है। इसके बाद वो एक दूसरा पेशेंट को देखती है जहाँ टेंडो उसे ब्लड सैंपल के लिए ब्लड लेने कहता है और अब सबका हार्ट बीट रुका रहता है कि अब क्या मिस्टेक होने वाला है, पर वो सक्सेसफुली ब्लड ले लेती है। सब उसका तारीफ करते हैं कि तभी वो अपने ही हाथ में निडल घुसा लेती है। टेंडो उसे कहता है, एकदम इडियट हो। फिर उसे कहता है, मैंने बिना ब्रेकफास्ट किए जस्ट अपना राउंड कंप्लीट करा है और अब मुझे ढेर सारे टेस्ट करने हैं जो कि मैं तुम्हारे वजह से दस मिनट लेट हूँ। साकुरा कहती है, सॉरी, मैं अभी रेडी होती हूँ। तब टेंडो कहता है, कोई ज़रूरत नहीं है, और वो साकाई को अपने साथ चलने कहता है, जहाँ वे एक पेशेंट का ईसीजी टेस्ट करते हैं और उन्हें पता चलता है कि उसका एट्रियम ब्लॉक हो चुका है और लंग्स में फ्लूइड भरता जा रहा है। टेंडो कहता है, हमें जल्दी ही पेसमेकर लगाने का जरूरत है। अब वार्ड के सारे स्टाफ कुछ कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि सर्जरी से पहले उसके फिजिकल स्ट्रेंथ को बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ सब अपना अपना विचार रख रहे थे, वहीं साकुरा तो कुछ और ही सोच रही थी। अगले दिन वो उस पेशेंट को हॉस्पिटल में ही ऑर्गेनाइज्ड एक इवेंट में ले जाती है ताकि उसे बेटर फील हो और वो अपना मील एंजॉय कर सके। इस इवेंट में निशी भी अपने वार्ड के बच्चों को लेकर आया था। अब यहाँ एक बच्चा स्लाइन हटा देता है तो ब्लड देखकर निशी का हालत खराब हो जाता है। साकुरा अपना चोट देखते हुए सोचती है, सब अपना अपना बेस्ट करने का कोशिश कर रहे हैं। यहाँ वो पेशेंट पूछता है, क्या टेंडो ने तुम्हें डांटा? जहाँ वो कहती है, दो चार गलती और करूंगी तो पक्का वो मुझे अपने टीम से निकाल ही देगा। लेकिन जो भी हो, नो डाउट कि वो काफ़ी टैलेंटेड डॉक्टर है और काइंड डॉक्टर भी है। फिर वो उस पेशेंट के साथ काफ़ी फ्रेंडली बातें करती है और फिर वो पेशेंट जो अपना लंच ठीक से नहीं ले रहा था सारा खाकर ख़त्म करता है। वहीं इधर टेंडो उन्हें देख रहा होता है और साकुरा से काफ़ी इम्प्रेस होता है। अगले दिन साकुरा टेंडो के लिए ब्रेकफास्ट ले जाती है, जहां वो टेंडो का एक ग्रुप फोटो देखती है और पीछे से टेंडो आकर कहता है, मेरा सामान चुरा रही हो क्या? जहां वो कहती है, मैं तो तुम्हारा सैडिस्टिक हार्ट चुराने आई हूँ, वैसे तुम सैडिस्टिक नहीं हो, स्टोइक हो। फिर टेंडो कहता है, तुम्हारे वजह से उस पेशेंट का एपिटाइट वापस आ गया, बट किसी एक पेशेंट के साथ इतना इन्वॉल्व होना सही नहीं है। और तब साकुरा उसे अचानक पूछती है कि क्या तुम कभी डेट पर गए हो? टेंडो कहता है, तुमसे मतलब? साकुरा कहती है, तुम अपनी सिस्टर के साथ रहते हो तो क्या मैं ये समझ लूँ कि तुम अब तक से सिंगल हो? तभी किसुजी आकर कहता है, डोंट वरी, ये अब तक से सिंगल है। साकुरा कहती है, तब तो मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनने के लिए अपने आप को नॉमिनेट कर सकती हूँ। जिस पर टेंडो कहता है, बिल्कुल भी नहीं। तब किसुजी कहता है, इतना कोल्ड मत बनो वरना मैं इसे चुरा लूंगा। टेंडो उसे कहता है, कितना बेकार टेस्ट है तुम्हारा। किसुजी कहता है, लेकिन मुझे तो लगता है वो क्यूट है। तब टेंडो का नज़र उसके लाया हुआ ब्रेकफास्ट पर जाता है। सीन शिफ्ट होता है और इधर शाकई का नज़र एनएसवीटी में जाता है, जिसमें उस पर्सन का heart beat rhythm abnormal show कर रहा था। वह तुरंत सबको इन्फॉर्म करती है कि उस पर्सन का हार्ट बीट इरेगुलर हो रहा है। तुरंत उस पेशेंट को इमरजेंसी एब्लेशन के लिए ले जाया जाता है, जहां साकुरा टेंडो से कहती है, अगर मैं कुछ हेल्प कर सकती हूँ तो प्लीज़ मुझे बताओ। जहाँ वो कहता है, तुम किसी काम के लिए परफेक्ट नहीं हो, और शाकई को प्री एंड पोस्ट एब्लेशन का इंचार्ज बनाता है। फिर एब्लेशन सक्सेसफुली कंप्लीट किया जाता है, जिसके बाद साकुरा साकई से कहती है, तुम वाकई काफी स्मार्ट हो कि तुरंत नजर एनएसवीटी पर गया।
मैं रहती तो शायद ध्यान जाता ही नहीं। जहाँ साकाई कहती है क्योंकि हमारे में डिफरेंस है, मैं सीखना चाहती हूँ और तुम पसंद किया जाना चाहती हो। सीन शिफ्ट होता है और निशी उस थिएटर के बाहर उस लड़की का यानी टेंडो की सिस्टर का वेट कर रहा था, जहाँ निशी देखता है कि वो पॉपकॉर्न खरीद रही है। निशी जाकर उसका बिल पे कर देता है और उसे कहता है हम दोनों उस दिन मिले थे, याद है? जहाँ वो उसे पॉपकॉर्न खिलाते हुए thank you कहकर जाने लगती है। तब निशी रोककर उसे डेट के लिए पूछता है, जहाँ वो कहती है तुम बड़े हो जाओ फिर पूछना। नेक्स्ट इन निशी अपना रिजेक्शन और साकुरा अपने होपलेस लव के लिए परेशान थे, जहां एक स्टाफ उन्हें लव गुरु वाला ज्ञान देती है कि उन्हें ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए। सीन शिफ्ट होता है और घर में साकुरा अपना कपड़ा हैंगर में डाल रही थी, जहां उसे एक बेडशीट गिरता हुआ दिखता है तो वह उसे पकड़ती है और यहाँ वो देखती है कि उसके जस्ट ऊपर के अपार्टमेंट में किसुजी रहता है। किसुजी बताता है कि मैं इस अपार्टमेंट में हाल ही में शिफ्ट हुआ हूँ। फिर उसे कहता है क्या तुमने उस हार्ट डिजीज वाले पेशेंट के बारे सुना? और फिर सीन शिफ्ट होता है जहाँ वो टेंडो के कैबिन जाती है। यहाँ वो उसे सोते हुए पाती है तो कहती है सोते हुए तुम बिल्कुल भी डेविल नहीं लगते, एकदम प्रिंस लगते हो। फिर अपने आप से कहती है शायद ही मैं तुम्हारे बगल में कभी सो पाऊंगी। और तब टेंडो का नींद टूट जाता है। वो घबराकर कहती है सॉरी, मैं ऐसा वैसा बिल्कुल भी नहीं सोच रही थी। टेंडो कहता है क्या चाहती हो वो बोलो। जहाँ वो कहती है मैं उस पेशेंट की सर्जरी में शामिल होना चाहती हूँ, लेकिन टेंडो उसे शामिल होने का अप्रूवल नहीं देता है कि तुम सिर्फ काम बिगाड़ती हो। जहाँ वो कहती है मैं सीखना चाहती हूँ, क्योंकि जब तक एक्सपीरियंस नहीं करूंगी तब तक सीखूंगी कैसे। इसके बाद वो उस पेशेंट को बताती है कि डेविल टेंडो ने तुम्हारे सर्जरी में शामिल होने का अप्रूवल दे दिया है। ये सुनकर वो कहता है चलो बढ़िया है। तब उसी वार्ड में एक पेशेंट कहता है आज मेरे फैमिली मेंबर नहीं आए हैं तो क्या तुम मेरा ब्रेकफास्ट ला दोगी? और यहाँ साकई ये काम साकुरा को करने कहती है। इधर साकुरा ब्रेकफास्ट खरीदने जाती है और उधर उस पेशेंट का हालत बिगड़ने लगता है, क्योंकि अब उसे सांस लेने में दिक्कत हो रहा था। तुरंत उसे ओटी ले जाया जाता है। वहीं इधर जब साकुरा ब्रेकफास्ट लेकर आती है तो उसे पता चलता है कि उसे ओटी ले जाया गया है। वह दौड़ते दौड़ते जाती है और ओटी में घुस जाती है, जहां लास्ट स्टेज उस पेशेंट को इलेक्ट्रिक शॉक दिया जा रहा था। और यहाँ साकुरा उसे अपने आंखों के सामने मरता हुआ देख रही थी, क्योंकि काफी कोशिशों के बावजूद उस पेशेंट को नहीं बचाया जा सका। अगले सीन हम देखते हैं टेंडो एक तरफ बैठा था, जहाँ किसुजी आकर कहता है मुझे पता था तुम यहीं होगे। टेंडो कहता है कितना पावरलेस फील हो रहा है। इस पर किसुजी कहता है हमने अपना बेस्ट दिया और अगर तुम उसे नहीं बचा पाए तो शायद ही तुमसे कोई बेटर होता। फिर उसे कहता है मिनोटी कहती थी उसे विंटर पसंद है। यहाँ सीन फ्लैशबैक में जाता है जब टेंडो ऐसे ही किसी केस के बाद रो रहा था और मिनोटी आकर कहती है हमारे पास पास्ट को सोचने का टाइम नहीं है। अब इस लड़की का टेंडो से क्या रिलेशनशिप था ये तो आगे ही पता चलेगा। नेक्स्ट सीन हम देखते हैं उस पेशेंट की गर्लफ्रेंड साकुरा से मिलने आती है और उसे उस पेशेंट का कुछ नोट दिखाती है जो उसने प्लान किया था कि वो जब ठीक हो जाएगा तो ये सब कंप्लीट करेगा। और इसमें कुछ कुछ काम था जो वो साकुरा के लिए भी करना चाहता था। ये देखकर साकुरा बहुत ज्यादा उदास हो जाती है। वहीं टेंडो का नजर साकुरा के डायरी पर जाता है। तब हेड कहता है जब एब्लासन सक्सेसफुल हुआ था उसी टाइम हमें दूसरा एक्शन लेना चाहिए था, या फिर हमें साकुरा जैसा सोचकर उसका एनवायरनमेंट चेंज करना चाहिए था, तो शायद रिजल्ट आज कुछ और होता।
सीन शिफ्ट होता है और साकुरा अपना अपार्टमेंट आती है, पर यहाँ अपना रूम घुसने से पहले ही वो बेहोश हो जाती है। सामने टेंडो की सिस्टर निकल रही थी तो वो उसका हेल्प करती है और जब उसे होश आता है तो सामने टेंडो को पाती है। वह कहता है, लग रहा है ना तो तुमने अपना ब्रेकफास्ट लिया है और ना ही लंच। पर साकुरा तो अब भी उस पेशेंट के बारे सोचे जा रही थी। टेंडो कहता है, कुछ चीज़ों का एंड इसी तरह होता है, इस फील्ड में ऐसे सिचुएशन आते रहेंगे पर हमें आगे बढ़ना है। साकुरा कहती है, पर मैं अब भी यकीन नहीं कर पा रही हूँ कि वो हमारे बीच नहीं है। मैं सच में यूजलेस हूँ जो मैं कुछ नहीं कर सकी। आई थिंक मैं इस जॉब के लायक हूँ ही नहीं, इसलिए मुझे ये जॉब क्विट कर लेना चाहिए। ऐसा कहकर वो फिर से अपने आप को संभाल नहीं पाती है। तब टेंडो उसे हक करते हुए कहता है, जैसा तुम फील कर रही हो अभी वैसा सभी स्टाफ कर रहे हैं, लेकिन हमें आगे बढ़ना होगा। फिर उससे कुछ खाकर सो जाने कहता है, जहाँ वो कहती है, तुम तो हमेशा ही मुझे इडियट समझते थे, फिर मुझे मूव ऑन करने क्यों कर रहे हो? जहाँ वो कहता है, क्योंकि तुम टीम टेंडो हो। और ये सुनकर साकुरा को भी अच्छा फील होता है। फिर वो अपने रूम आकर सोचता है कि मैंने तो अपना बैग उसके ही रूम पर भूल आया हूँ, और वो लेने के लिए जाता है, जहाँ वो उसके रूम में किसुजी को पाता है। और ये पार्ट यहीं खत्म होता है।